आम आदमी पार्टी के प्रदेश व्यापी विरोध प्रदर्शन के आह्वान के चलते मुरादाबाद प्रशासन ने आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों को घर में ही नजरबंद कर दिया। प्रशासनिक और पुलिस अधिकारी ने आम आदमी पार्टी का ज्ञापन उनके घर पर ही लेते हुए उन्हें जनपद में लगी धारा 144 का हवाला देते हुए कोई भी विरोध प्रदर्शन नहीं करने की हिदायत भी दी है। दरअसल पिछले कई दिनों से केंद्र सरकार की अग्निपथ योजना का कई प्रदेशों में युवा विरोध कर रहे हैं और उत्तर प्रदेश के भी कई जनपदों में आगजनी हुई है। केंद्र सरकार की अग्निपथ योजना का विरोध करते हुए आम आदमी पार्टी के शीर्ष नेतृत्व में आज उत्तर प्रदेश के सभी जनपद मुख्यालयों पर एक ज्ञापन के माध्यम से विरोध दर्ज कराने का आह्वान किया गया था। इसी के चलते आज मुरादाबाद में आम आदमी पार्टी पिछड़ा वर्ग के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर एपी सिंह और उनके कार्यकर्ताओं को जिला प्रशासन ने घर में ही नजरबंद कर लिया और उन्हें हिदायत भी दी कि वो कलेक्ट्रेट पर न जाएँ और कोई ज्ञापन देना है तो वही यही दे दें। जिसके बाद आम आदमी पार्टी ने प्रधानमंत्री मोदी के नाम एक ज्ञापन मौके पर मौजूद मजिस्ट्रेट को सौंपा।
ना ना वहाँ खड़ी रहने जो नौजवान भारतीय सेना में जाने के लिए तैयारी करते हैं तीन तीन साल चार चार साल फिजिकल फिजिकली अपने आप को फिट रखते हैं, उन लोगों को बहुत बड़ा आघात पहुंचा है। और उससे बड़ा आघात इस बात का है कि जिस पर पूरे देश के बच्चे बच्चे को गर्व है, उस भारतीय सेना के कद को जो है भारतीय जनता पार्टी की वर्तमान सरकार द्वारा छोटा करने का काम किया जा रहा है। चार साल की कॉन्ट्रेक्चुअल नौकरी सेना में क्या किसी नौजवान को बर्दाश्त होगी? जो सीने पर गोली खाता है वो आज जो है सड़क पर प्रदर्शन करने के लिए मजबूर है, केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी की एक नीति की वजह से कि उन्होंने कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर नौकरियाँ देने का काम करने जा रही है। और ये कह रही है कि उसमें भी जो लोग भर्ती होंगे उसके 75 परसेंट यानी पचहत्तर फ़ीसदी बाहर होंगे, केवल 25 फ़ीसदी लोगों को परमानेंट जॉब मिलेगा नौकरी में।
तो आपने जिसे आज किया कि आपको घर में कैसे घर में कैसे किया?
देखिए, हम जो है ज्ञापन देने के लिए मेरा आज साढ़े ग्यारह बजे का कचहरी पर ज्ञापन देने का कार्यक्रम था। मैंने कार्यक्रम के लिए तैयारी कर ली थी। हम लोग जो है ना, हमारे जो कार्यालय, जिला कार्यालय प्रभारी अजय कुमार जी हैं, वो भी आ गए थे घर पे, डॉक्टर नजरुद्दीन मलिक भी आ गए थे, भाटिया जी का भी फ़ोन आया था, बोले आप आ जाइएगा। तो मैंने कहा कि मैं साढ़े ग्यारह बजे पहुंच रहा हूं। तो इनका फ़ोन आया कि हम लोग जो है वहाँ पर मिल जाएंगे मेन रोड पे। लेकिन इसी बीच जो है इंस्पेक्टर और जो है ना सीओ सिविल लाइंस और जो है ना एक सिटी मजिस्ट्रेट साहब घर पे आ गए और उन, उन्होंने कहा कि धारा 144 लगी हुई है, किसी भी कीमत पर जो है ना प्रदर्शन करने का अधिकार नहीं है। इसके बावजूद भी हम अगर आप ज्ञापन देना चाहते हैं तो हम आपका ज्ञापन लेने आ गए हैं। तो मैंने कहा बहुत अच्छी बात है, कोई बात नहीं, हमारा हमारा मकसद प्रशासन को मतलब परेशान करना नहीं है, हमारा मकसद है अपने नौजवानों की आवाज़ उठाना। और हम, मैं चाहता हूँ कि उनको जो है नौकरी परमानेंट मिले, सत्रह साल से लेकर के बीस साल की न्यूनतम नौकरी का उनका हक है, वो उनको मिल।
मेरा मेरा सवाल ये था कि आपको कचहरी जाने से रोका गया प्रशासन ने कैसे वो पूछना चाह रहा हूँ।
जी। जी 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 जी। तो उन्होंने कहा कि आपका ज्ञापन जब हम यहीं ले रहे हैं तो आपको कचहरी जाने की ज़रूरत ही नहीं है। ये इंडिकेट करता है कि प्रशासन की तरफ से उनको इस तरीके के निर्देश रहे होंगे कि जो है आप ज्ञापन घर पे जा कर के ले लीजिए, है ना।
पूरा पूरा उनका ये प्रोपागंडा था कि आप, आप किसी भी पार्टी के द्वारा विरोध पब्लिक के सामने ना आए।
तो हाँ, तो ऐसे में हमारा सिर्फ कहना ये है कि हम युवाओं से तो ये अपील कर, कर रहे हैं कि वो हमारे देश की जो संपत्ति है उसका नुकसान ना पहुंचाएं, लेकिन मैं उससे बड़ी अपील ये कर रहा हूँ भारत सरकार से कि वो किसी भी कीमत पर युवाओं के साथ नौकरी देने में कोई खिलवाड़ ना करे। उनकी नौकरी उनकी प्राथमिकता में है और नौकरी उन्हें मिलनी चाहिए। और आप जो है इसे तुरंत वापस लें, अगर वापस नहीं लेते हैं तो सरकार के तरफ से बहुत बड़ी गलती होगी। और सरकार को जो है जिस तरीके से किसान आंदोलन आपने एक साल चलाने के बाद वापस लिया और आज जो है किसान जो पहले चाह रहे थे वही हुआ, उसी तरीके से नौजवानों की डिमांड यही है कि जो पूर्ववर्ती प्रक्रिया है, शर्तें हैं पहले की, वही लागू रहें और कोई नई शर्त जो है हमारे रिक्रूटमेंट में हमारे ऊपर ना थोपी जाए। तो ये हमारा कहना है प्रशासन से कि हमारा ज्ञापन जो है भेज दिया जाए। तो उन्होंने कहा कि मैं भी डीएम के माध्यम से इसको प्रधानमंत्री महोदय कार्यालय को भेज रहा हूँ।